हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग सभी को, और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint यूट्यूब चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना देखिए इस वीडियो में हरियाणा करंट अफेयर्स के क्वेश्चन रहेंगे और ये जून माह के 2021 के करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हरियाणा पुलिस, ग्राम सचिव, सीईटी या फिर किसी और अन्य एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इसमें ना ऐसे क्वेश्चन हैं जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो देखिए अगर सिलेक्शन चाहिए तो वीडियो को पूरी को देखना और ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। तो देखिए जून माह की करंट अफेयर्स का ना ये पार्ट वन रहेगा और इसका पार्ट टू भी बहुत जल्दी आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए आज का पहला क्वेश्चन है ये है, ओलंपिक के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम में हरियाणा की कितनी लड़कियों का चयन हुआ? तो देखिए टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय महिला की हॉकी टीम में हरियाणा की जो लड़कियों का चयन हुआ है ये हुआ है नौ का। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए वे कौन कौन है, तो एक है मोनिका मलिक, मोनिका मलिक है जो कि सोनीपत से की रहने वाली है, सोनीपत डिस्ट्रिक्ट की ये रहने वाली है। और एक है नेहा गोयल, नेहा गोयल है ये भी सोनीपत डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है। और देखिए एक है निशा। तो ये तीन है जो कि सोनीपत डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली है, मोनिका मलिक, नेहा गोयल और निशा। और देखिए और देखते हैं, फिर है कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली, तो इसमें आएगा रानी रामपाल, रानी रामपाल है, नवजोत कौर है और एक आएगा नवनीत कौर। तो देखिए ये आप नोट कर लेना, नवनीत कौर है। और उसके बाद आता है हिसार डिस्ट्रिक्ट से, तो देखिए हिसार की जो रहने वाली है वो है शर्मिला, शर्मिला है। और एक है उदिता। और देखिए उसके बाद एक है सिरसा डिस्ट्रिक्ट से जिसका नाम है वह है सविता पूनिया। तो देखिए एक बार फिर से मैं बोल देती हूँ, आप अपना एक बार नोट कर लेना। देखिए नौ लड़कियों का चयन हुआ है हॉकी टीम के लिए, जिसमें सोनीपत से है मोनिका मलिक, नेहा गोयल और निशा, कुरुक्षेत्र से है रानी रामपाल, नवजोत कौर और नवनीत कौर, हिसार से है शर्मिला और उदिता, और सिरसा डिस्ट्रिक्ट से है सविता पूनिया। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में हरियाणा सरकार ने कितने करोड़ रुपए के राहत पैकेज की घोषणा की है?
तो देखिए, हाल ही में हरियाणा सरकार के द्वारा कितने करोड़ रुपए के राहत पैकेज की घोषणा की है, ये की है 1100 करोड़ रुपए की। इसमें ऑप्शन ए सही है। और ये की है 600 दिन की जो सरकार है ना, इसकी प्रगति और विस्तार के लिए इतने रुपए की घोषणा की है 600 दिन के लिए। 600 दिन में जो हरियाणा सरकार ने प्रगति और विस्तार किया है उसके लिए ये राशि घोषित की है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने ई ट्रैक्टर खरीदने के लिए किसानों को कितने प्रतिशत छूट देने की घोषणा की है? तो देखिए, हरियाणा सरकार के द्वारा ई ट्रैक्टर खरीदने के लिए किसानों को जो छूट दी है ये दी है 25% की। इसमें ऑप्शन सी सही है। और देखिए, इसमें ना 30 सितंबर तक जो भी पहले रजिस्ट्रेशन कराता है उसको ये छूट मिलेगी, ऐसा इसमें बताया गया है। और देखिए, 600 किसानों को ये छूट मिलेगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सर्वे के अनुसार 3 मार्च 2021 में पूरे प्रदेश में सोलह में से 500 ही वन रक्षक हैं। वन रक्षक की सीनियरिटी लिस्ट पूरे स्टेट की कब से लागू होगी? तो देखिए, इसमें देखना है कि तीन मार्च 2021 में पूरे प्रदेश में सोलह में से 500 वन रक्षक हैं। इन वन रक्षक की सीनियरिटी कब से लागू की जाएगी पूरे स्टेट के लिए? तो देखिए, ये लागू की जाएगी, ये है एक जनवरी 1986 से। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने national council of rural education ने पूरे भारत में 400 कॉलेजों की सूची जारी की। इसमें हरियाणा के कितने जिलों को शामिल किया गया? तो देखिए, Mahatma Gandhi national council of rural education है, इसमें पूरे भारत में 400 कॉलेजों को शामिल किया गया, जिसमें हरियाणा के जो शामिल किए हैं ये किए 21 कॉलेज। इसमें ऑप्शन बी सही है। और देखिए, हरियाणा में 22 जिले हैं, फिर किसको छोड़ दिया गया? तो ये छोड़ दिया गया है फतेहाबाद को, फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट को छोड़ दिया गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा सरकार ने किन बच्चों को दी जाने वाली वित्तीय सहायता में वृद्धि की है? तो देखिए, किन बच्चों को दी जाने वाली वित्तीय सहायता में वृद्धि की है? तो ये की है निराश्रित बच्चों और निशक्त बच्चों को। तो इसमें ऑप्शन डी सही है, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, इस खरीफ सीजन में हरियाणा सरकार के किसान किस प्रकार की यूरिया का इस्तेमाल कर पाएंगे? तो देखिए, इस खरीफ सीजन में हरियाणा सरकार के जो किसान हैं ये किस यूरिया का इस्तेमाल कर पाएंगे? तो ये कर पाएंगे लिक्विड यूरिया और नैनो यूरिया का। इसमें ऑप्शन डी सही है, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के भारत के 24 बड़े शहरों के सर्वे में हरियाणा का कौन सा जिला वैक्सीनेशन में अव्वल रहा?
तो देखिए, केंद्र सरकार के द्वारा भारत के 24 बड़े शहरों में सर्वे किया गया, जिसमें हरियाणा का जो सबसे अव्वल जिला रहा वैक्सीनेशन में वह रहा है गुरुग्राम। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा गौ सेवा आयोग की समीक्षा बैठक की हाल ही में किसने अध्यक्षता की? तो देखिए, हरियाणा गौ सेवा आयोग की समीक्षा बैठक की हाल ही में जो अध्यक्षता की है ये की है श्री मनोहर लाल ने। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए, अगर ये देखा जाए कि पशुपालन विभाग मंत्रालय किसके पास है तो ये है श्री जयप्रकाश दलाल के पास। और अगर ये देखा जाए कि पशुपालन विभाग है इसका अध्यक्ष कौन है, नहीं सॉरी पशुपालन नहीं, गौ सेवा आयोग का जो अध्यक्ष है ये है श्री श्रवण कुमार गर्ग। इसमें ये तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में आत्मनिर्भर हरियाणा अभियान को किसने लॉन्च किया? तो देखिए, हरियाणा में आत्मनिर्भर हरियाणा अभियान है इसको लॉन्च किया गया है, ये किया गया श्री दुष्यंत चौटाला के द्वारा। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे राइट टू सर्विस कमीशन का चेयरमैन बनाया गया है? तो देखिए, हाल ही में राइट टू सर्विस कमीशन का जो चेयरमैन बनाया गया है ये बनाया गया है टीसी गुप्ता को। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, पूरे हरियाणा में पिछले मानसून सीजन में भूजल स्तर बढ़ा है, तो देखिए वह कितना बढ़ा है ये देखना है। तो देखिए, पूरे हरियाणा में पिछले मानसून सीजन में भूजल स्तर जो बढ़ा है ये बढ़ा है जीरो पॉइंट जीरो चार मीटर। इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में अब किसके जरिए कमर्शियल वाहनों का पंजीकरण होगा? तो देखिए, हरियाणा में अब डीलर के जरिए कॉमर्शियल वाहन है इनका पंजीकरण होगा, तो इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने हरियाणा में स्वच्छता पखवाड़े की शुरुआत की, यह पखवाड़ा कब से कब तक चलेगा? तो देखिए, स्वास्थ्य मंत्री हैं श्री अनिल विज, इसके द्वारा हरियाणा में स्वच्छता पखवाड़े की शुरुआत की गई है। तो यह पखवाड़ा चलेगा 15 से और 30 जून तक। इसमें ऑप्शन बी सही है। और पखवाड़ा देखिए कहा जाता है जो 15 दिन के लिए होता है ना, उसको पखवाड़ा बोलते हैं। तो देखिए 15 से और 30 जून तक ये चलेगा, तो इसमें ऑप्शन बी सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय महिला पहलवान ने पोलैंड में तिरपन किलो भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है?
तो देखिए, महिला पहलवान ने पोलैंड ओपन में तिरपन किलो भार वर्ग में जो स्वर्ण पदक जीता है, ये जीता है विनेश फोगाट ने। इसमें ऑप्शन ए सही है। और देखिए, विनेश फोगाट का संबंध देखा जाए तो ये बलाली से है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस योजना के तहत स्थानीय निकाय विकास निधि पट पोर्टल शुरू किया गया? तो देखिए, हाल ही में स्थानीय निकाय निकास विधि के द्वारा जो पट पोर्टल शुरू किया गया है, ये किया गया है पूर्व योजना पूर्ण के द्वारा। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कितनी फूड प्रोसेसिंग यूनिट को मंजूरी दी गई है? तो देखिए, हरियाणा में हाल ही में कितनी फूड प्रोसेसिंग यूनिट को मंजूरी दी गई है? तो ये दी गई है पंद्रह को। इसमें ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में आतिथ्य विभाग के महानिदेशक व सचिव का अतिरिक्त कार्यभार किसे सौंपा गया है? तो देखिए, आतिथ्य विभाग के महानिदेशक व सचिव का जो अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है, ये सौंपा गया है विकास यादव को। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Haryana aerospace and defence policy 2021 के तहत वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो देखिए, एरोस्पेस एंड डिफेंस पॉलिसी 2021 के वरिष्ठ अधिकारियों की बैठक की अध्यक्षता, तो ये अध्यक्षता की है ये की दुष्यंत चौटाला ने। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने किस जिले में केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना के तहत वेलनेस सेंटर खोलने का निर्णय लिया है? तो देखिए, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने किस जिले में केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना के द्वारा वेलनेस सेंटर खोलने का जो निर्णय लिया है, ये लिया है पंचकुला में। इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, एनीमिया मुक्त भारत अभियान में इस बार हरियाणा कौन से स्थान पर है? तो देखिए, एनीमिया मुक्त भारत अभियान में इस बार देखा जाए कौन से स्थान पर रहा हरियाणा, तो ये रहा है चौथे स्थान पर। इसमें ऑप्शन डी सही है। और देखिए, एनीमिया मुक्त भारत हरियाणा की जो एम्बेसडर है ये है मानुषी छिल्लर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम ट्वेंटी क्वेश्चन ही करेंगे। तो देखिए, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकॉन के बटन को दबा लेना, ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आता रहे। Thank you.